नमस्कार, मैं हूं इंद्रमोहन। कोरोना वायरस को हराने के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि आप सामाजिक दूरी बनाकर रखें और अपने हाथों को बार बार साफ करते रहें। अगर आपने इस दूरी के नियम को तोड़ा तो कभी भी आप संक्रमित हो सकते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ है Madhya Pradesh के Chhindwara में, जहां पंचानवे लोगों को क्वारंटीन कर दिया गया है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, एक साथ पंचानवे लोगों को क्वारंटीन किया गया है। दरअसल हुआ ऐसा कि एक शादी समारोह था जिसमें लगभग पंचानवे लोग शरीक हुए थे और जिस लड़की की शादी थी उसके जीजा C I S F के जवान थे जो दिल्ली से Madhya Pradesh गए थे शादी में शामिल होने के लिए, और वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद अब दुल्हा दुल्हन समेत पंचानवे लोगों को अब क्वारंटीन कर दिया है वहां के अधिकारियों ने। अब आप सोचिए कि इस खबर को देखने के बाद एक जो नियम है आपको उसे फॉलो करना है। केंद्र सरकार बार बार कह रही है कि पचास से ज़्यादा लोग किसी भी शादी समारोह में शिरकत नहीं करेंगे, उसके बावजूद भी शादी समारोह में पंचानवे लोगों ने शिरकत की और तो और इन्होंने सामाजिक दूरी का भी ख्याल नहीं रखा, जिसके बाद अब इन पंचानवे लोगों को चौदह दिनों के लिए क्वारंटीन होना पड़ेगा और इन सभी की जांच भी की जाएगी। अगर कोई कोरोना पॉजिटिव निकला तो उन्हें उनका अब इलाज होगा, उसके बाद ही वो घर वापस आ सकेंगे।
हाँ, एक व्यक्ति के कोरोना पॉजिटिव होने की खबर है रिपोर्ट के मुताबिक। तो कोरोना प्रोटोकॉल के अंतर्गत जो भी कार्रवाइयाँ होती हैं वो हम लोगों ने आरंभ कर दी।
कंटेनमेंट एरिया कुछ घोषित करने का
हाँ, बस वही देखा जा रहा है कि कितने सुविधाजनक क्या रहेगा और कितने एरिया को हम कर सकते हैं, वो देख लिया गया है। आ, जो घर है उसके इर्द गिर्द के जो एरिया है उसको हम कंटेनमेंट करेंगे। आ, वो बस सभी कार्रवाई शुरू ही हो रही है। सभी
आपके द्वारा मोहल्ले पड़ोस में जाकर समझाइश भी दी गई इस बारे में।
जी बताया गया, सभी को बताया गया, जो एहतियात है वो सभी लोग बरतें। और दूसरा ये है कि कहीं कोई घबराने या चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। जो इसके प्रोटोकॉल हैं कोरोना के, उसका पूरी तरह से पालन किया जा रहा है और जो लोग भी उसके संपर्क में हैं उनकी लिस्ट बनाई जा रही है और सभी को क्वारंटीन करने की तैयारी चल रही है।